की फ्रेंड आज हम बनाने जा रहे हैं मैंगो कस्टट सिवाई की रेसिपी इसे खुल्फी की तरह या फिर आप कस्टट की तरह भी खा सकते हैं तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं सबसे पहले हमने एक आम ले लिया है आप चाहे तो कोई भी आम ले सकते है एक चम्मच के करीब हमने इलाइची पाउडर लिया है चार चम्मच करीब हमने चीनी लिये थोड़े से ड्राइफूर्स लिये और दो चम्मच करीब हमने कस्टड पाउडर लिया है इसके अलावा हम अब हमें क्राइंडर में यक अपिक दाने पावडर लेकर लेकर फोड़ा त्होड़ा पाउड़ा करें इसे आप अब करेंगे देखिए इसका एक स्मूथ पेस्ट बनके तयार हो गया है अब हम एक कस्टर पाउडर लेके थोड़ा थोड़ा डूट डालकर इसका एक गोल प्रिपेर कर लेंगे एक कड़ाई में आदा लीटर डूट डालकर इसको हम उवलने रखेंगे गैस का फ्लेम हमने मीडियम किया हुआ है हमें इसे मीडियम फ्लेम पर ही धीरे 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 धूट को बालना है बीच बीच में इसको चलाते रहिएगा अब हम इसमें रोस्टे सिवाई डालेंगे अगर आपके पार रोस्टे सिवाई नहीं है तो आप इसको थोड़े से घीम डाल कर भून सकते हैं इसके बाद हमने इलाइची पाउडर डाला है इसे हम पकने देंगे इसे पकने में लगबग साथ से दस मिर्ट का समय लगेगा आप इसे बीच बीच में चलाते रहिएगा अब यहां हमने चार चमच करीब चीनी डाली है आप मिठास अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं और इसे तब तक मिलाना है जब तक की चीनी बिल्कुल डाइजॉल नहों हो जाए इसमें हम अब कस्टर्ड पाउडर का गोल डालेंगे जो हमने प्रेपेर किया था दूसरे हाथ से हम इसे मिलाते रहेंगे हम इसको इसलिए मिला रहें ताक कि इसमें लम्स ना पड़ जाएं देखिए से बीच वीच में इस तरीके से चलाते रहना है हमें अब हम इसमें मैंगो का पेस्ट डालेंगे जो हमने बनाये हुआ है अगर आपको यह बेटर बहुत ठीक लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा से दूट डालके इसको कुछ तेर के लिए और पका सकते हैं लास्ट में हम इसमें अब अनार के दाने डालेंगे थोड़े से और देखिए हमारी सिवाई बन का तयार हो गई है इसकी ठीकनेस भी ठीक लग रही है देखिए हमारा कस्टर बन के तयार हो गया है देखिए तेकने में कितना अच्छा लग रहा है और यह खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है आप चाहें तो इसे थोड़ी देर फ्रीज में रखकर ठंडा ठंडा खाए इसमें हमने थोड़े से अनार डाल डाले है इसकी कुलफी के लिए हमने बैटर को कुलफी मोल्ड में डाल दिया है और इसे अलमुनियूम फाइल की हेल्ट से कबर कर दिया है तो देखिए हमारी कुलफी बन कर भी तयार हो गई है एक बार यह रेस्पी आप जरूर ट्राई कीजिएगा अगर आपको यह रेस्पी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत गूलिएगा थैंक यू कर दो कर दो